Good evening everyone, welcome back once again to the channel psycho professor. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थोड़ा सा आपका let's play cut off cut off, ठीक है, जो कि आप लोग को काफ़ी पसंद होता है, तो बात करेंगे उसके बारे में। और उसी के साथ साथ देखेंगे यहाँ पे कि आपका जो प्रीवियस ईयर का कट ऑफ था वो किस हिसाब से था, किस प्रकार से था, उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार की शीट का आप सभी लोग वेट कर रहे हैं, जिनके अप्रॉक्सीमेटली 180 आए हुए हैं, 190 आए हुए हैं, 200 आए हुए हैं एंड 210, 20 इस प्रकार से जिनके भी नंबर आए हुए हैं। ऑन एन एवरेज इस के पास आपका जो डेटा गैदर किया है, ठीक है। तो अगर आपके हम एनपीसी की बात करें तो आपका ये जो बन रहा है बीच में, यहाँ पे आपका डेटा जो है 180 टू 200, ये जो है आपका यहाँ पे मेन मार्जिन रहेगा। ओके, सो यहाँ पे जो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, अगर आपने एग्जामिनेशन दिया था लास्ट ईयर, मतलब लास्ट टाइम अगर आपने एग्जाम दिया था आपका दिसंबर 22 वाला, तो उसका ये कट ऑफ आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। यहाँ से आपका अनरिजर्व से स्टार्ट होता है एंड then यहाँ पे आगे की कैटेगरी के लिए वो लागू हो जाता है, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी में आपका जो दिसंबर 22 का कंपेरेटिवली ईजी पेपर था आपका, जो वो था आपका 210। इसका कट ऑफ किसका है ये ये है आपके ओनली फॉर नेट, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपका 236, ये किसके लिए, ये है आपके जे आर एफ के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स नंबर का यहाँ पे जंप है, ठीक है, 25 नंबर्स का जंप है यहाँ पे आप ऑन एन एवरेज। उसी प्रकार से यहाँ पे देखें अगर आप ई डब्ल्यू एस के लिए तो आपका दिख रहा है यहाँ पे 190, ठीक है, ई डब्ल्यू एस आपका 190 गया है नेट के लिए एंड then 224 यहाँ पे गया है आपके जे आर एफ के लिए। उसी के साथ साथ O B C N C L category की बात करें तो ये गया है आपका 188 एंड then यहाँ पे आपका गया है two twenty two, sorry two twenty गया है आपके जे आर एफ के लिए। उसी के साथ साथ एस सी एस टी की बात करें तो 172 एंड 170 यहाँ पे नेट के लिए एंड 214 198 यहाँ पे आपके जे आर एफ के लिए, ठीक है। ओके, अब देखते हैं यहाँ पे आपका ugc net दिसंबर 2021 और 22 का, मतलब जो आपका 12 जुलाई को I guess examination हुआ था उसका कट ऑफ यहाँ पे दिया हुआ है आपको। और वहाँ पे आपकी जो अनरिजर्व कैटेगरी थी वहाँ पे गया है आपका 196 एंड then यहाँ पे आपका 216 था जे आर एफ के लिए। इसी प्रकार से अन्य कैटेगरी के लिए भी लागू होता है, ठीक है। तो 196 के बाद आपको जंप देखने मिला 14 मार्क्स का एंड then आप मूव करते हैं 210 पे, ठीक है। अगर पेपर के पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे जो आपका पेपर था, वन सेकेंड, आपका जो पेपर था जुलाई 22 वाला, सॉरी जुलाई 22 वाला जो पेपर था आपका एंड आपका जो दिसंबर 22 वाला एग्ज़ाम हुआ वो ऑन द सेम लाइन एक तरह से सेम पैटर्न के ऊपर था, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कट ऑफ में क्या हुआ, ये जो पैटर्न है इसको फॉलो किया एंड then आपका कट ऑफ क्या हुआ वहाँ पे इंक्रीज होता है।
ठीक है। लेकिन इस बार पैटर्न जो है कंप्लीट चेंज हुआ है, क्वेश्चन का फॉर्मेट कंप्लीटली चेंज हुआ है। आपके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे, चॉइस हटके अब जो आ गए यहाँ पे एम एस क्यूज टाइप के सवाल आने लगे हैं आपके, ठीक है, जहाँ पे आपको एक से ज़्यादा सही आपको वहाँ पे मार्क करने होते हैं, A B C, B C, A B C D, वो वाले सवाल, ठीक है। तो उनका जो यहाँ पे रेशियो देखने मिला उन टाइप के सवालों का आपको यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आपका जुलाई का जो एग्ज़ाम हुआ 22 वाला और आपका ये जो एग्ज़ाम हुआ अभी दिसंबर वाला, ठीक है, यानी कि आपका जुलाई 22 प्लस आपका दिसंबर 22 का जो फॉर्मेट था वो ऑन द सेम लाइन एक ही प्रकार से उसी टाइप के क्वेश्चंस थे आपके, ठीक है, जो आपसे यहाँ पे पूछे गए। लेकिन आपका जो जून में एग्ज़ाम हुआ है ना, जून 23 में जो एग्ज़ाम हुआ, सारी चीज़ें अब लाइन पे आ गई हैं, सब चीज़ें टाइम पे हो रही है, तो उन्होंने भी टाइम पे क्या कर दिया, अभी थोड़ा सा पैटर्न यहाँ पे चेंज कर दिया आपके पेपर वन का भी और साथ ही साथ आपके पेपर टू का भी, ठीक है। जितने भी सवाल थे आपके पी वाई क्यूज रिपीट हुए हैं, साइकोलॉजी की बात करें डेफिनेटली हुए हैं रिपीट, लेकिन उसी के साथ साथ पेपर वन का जो पैटर्न था थोड़ा सा ईजी फॉर्मेट में चल रहा था, उसको भी क्या कर दिया उन्होंने इस बार, इस बार उन्होंने टफ कर दिया है, ठीक है। तो अभी तक आइडियली इतना जो सी एस और वो सब होता है आपके पेपर वन के अंदर वो हार्डली कोई पढ़ रहा था, लेकिन इस बार उन्होंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया है। आपके जो भी आपके जो आते हैं एड हेरिंग और वो सब जो आता है, ठीक है, वो सब आपको पूछते थे, इस बार उसका शायद एक भी सवाल नहीं था, थे तो एक दो सवाल ही थे उसके, ठीक है, अदरवाइज पाँच पाँच सवाल आपको देखने मिलते हैं वो जो पॉलिसी आपकी होती है उसके ऊपर, ठीक है। उसी प्रकार से साइकोलॉजी की बात करें तो दो से तीन आपके जो घिसे पिटे सवाल हैं, ठीक है, बंडूरा के ऊपर मोटिवेशन वाला, सॉरी बंडूरा का जो ऑब्जर्वेशन लर्निंग है वो वाला, और आपका एक एमिगडाला वाला, ठीक है। तो घिसे पिटे सवाल चलते आ रहे थे, लेकिन उसके साथ ही आपका जो पैटर्न है यहाँ पे कंप्लीटली चेंज हुआ है पेपर टू का। तो आप यहाँ मान के चल सकते हैं कि आपका जो कट ऑफ है ये आपका क्या होगा, कट ऑफ ये आपका डिक्रीज होगा, ठीक है। लास्ट टाइम 210 के अपेक्षा यहाँ पे आपको डेफिनेटली आपको यहाँ पे क्या देखने मिलेगा, यहाँ पे आपको डिक्रीज देखने मिलेगा इन मार्क्स के अंदर, ठीक है। मतलब कट ऑफ जो है आपका यहाँ पे वेरी करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिनिमम, मिनिमम की बात करें तो आपको यहाँ पे लास्ट टाइम 210 गया था, तो यहाँ पे आपको मिनिमम 200 तक तो आपको देखने मिल सकता है इस बार जनरल का कट ऑफ, ठीक है। जनरल का आपको 200 के आसपास या 195 टू 200 इस प्रकार से आपको देखने मिल सकता है, मिनिमम बोल रहे हैं, ठीक है। ऊपर नीचे कुछ भी हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन सर्टेन फैक्टर्स, कई सारे फैक्टर्स होते हैं इस पर डिपेंडेंट, ठीक है, कि कितने लोगों ने एग्जाम दिया, कितने लोग एग्जाम हॉल तक पहुंचे, कितने लोग एडमिट कार्ड भूल के वापस घर आ गए, ठीक है। ऐसे कई सारे फैक्टर्स जो होते हैं वहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। कितने लोगों ने एग्जाम दिया, प्रोवाइडेड हर कैटेगरी से आपके कितने लोगों ने एग्जाम दिया, कितनी सीट्स है वहाँ पे, ठीक है। सीट का तो वैसे कुछ है नहीं, बट आपके जो सिक्स परसेंट है उसमें भी काफ़ी डिफ्रेंशिएशन होता है, वहाँ भी वो बांटा जाता है अंदर, ठीक है। हर कैटेगरी के लिए अलग अलग जो अलॉटेड होता है, ठीक है, उनके हिसाब से आपका यहाँ पे जो कट ऑफ है ये वेरी करेगा। लेकिन यहाँ पे देखा जाए एक मेयर गेस की तौर पे बात करें तो यहाँ पे आपका देखने मिलेगा टेन मार्क्स का आपको यहाँ पे देखने मिल सकता है वेरिएशन, ठीक है। टेन मार्क्स का वेरिएशन आपको देखने मिलेगा आपकी जो अनरिजर्व कैटेगरी की बात हो रही है यहाँ पे, एंड लाइकवाइज आपकी अदर कैटेगरीज के लिए भी यहाँ पे वो सारी चीज़ें लागू हो जाएंगी।
चलिए उसी के साथ देखिए यहाँ पे अब आपका ugc NET दिसंबर 2020-21, ठीक है, तो आपका 21 में एग्जामिनेशन हुआ, देन आपका 22 में हुआ जुलाई वाला जो आपने देखा अभी, एंड जो आपने रिसेंट देखा था वो आपका 22 दिसंबर वाला, ठीक है। ये आपका 210 वाला था, ये आपका 196 वाला था और ये आपका 172 वाला था। अगर हम इन तीनों पेपर की बात करें, 21 का थोड़ा सा छोड़ देते हैं पेपर 1, ठीक है, लेकिन अगर इन दोनों पेपर की बात करें तो यहाँ पे आपका कंपेरेटिवली आपका जो पेपर 1 था वो ईजी था, ठीक है। वहाँ पे आप 35, 40, 45 इस प्रकार से स्कोर किसी किसी लोगों ने किया, 35, 40, लेकिन इस बार ये जो है काफ़ी कम देखने मिला यहाँ पे पेपर 1 के अंदर, ठीक है। तो पेपर 1 का जो आपका यहाँ पे ड्रैग डाउन करेगा, आपने साइकोलॉजी कितनी भी अच्छी पढ़ी हो, लेकिन पेपर 1 के अंदर आपके जो मार्क्स है वहाँ से आपको नीचे खींच सकते हैं, मतलब कट ऑफ की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो कट ऑफ आपका ड्रैग डाउन होकर आपका नीचे आ सकता है 210 के नीचे, ठीक है। अब देखना होगा जब भी आएगा फाइनल RESULT. अभी आपने जो क्लेम भी किया होगा, नहीं किया है तो जाके पुरानी वीडियो देख लीजिए, वहाँ से आपने क्लेम का विंडो अभी भी ओपन है तो उसको जाके भी आप क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे बात करें आपकी अनरिजर्व कैटेगरी की, तो यहाँ पे 172 था, यहाँ पे 192 था आपके जेआरएफ के लिए, ठीक है। तो ये जो 192 था आपका 21 में, ठीक है, यही बढ़ के कितना चला गया, यही बढ़ के चला गया आपका 236 पे आपके जेआरएफ दिसंबर 2022 के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करेंगे तो आपका जो कट ऑफ है ये नीचे आना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं आता तो बहुत ही अजीब बात होगी, बट फिर भी आपका 2110 के तो नीचे आना चाहिए आपके नेट के लिए, ठीक है। इसके नीचे आना चाहिए आपका जो कट ऑफ है। उसी के साथ साथ यहाँ पे आपको दिखाते हैं एक और चीज़, जादू, ठीक है, क्योंकि अल्बर्ट बंडूरा ने कहा है कि क्या करना है आपको, आपको ऑब्जर्व करना है चीज़ों को, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए आप एक बात के ऊपर कि आपका यहाँ पे देखिए अनरिजर्व कैटेगरी में, ठीक है, अब बात कर रहे हैं कौन से ईयर की, हम 21 की बात करेंगे अभी, थोड़ा सा यहाँ पे प्लस आपका 22 का बात करेंगे, ये जुलाई वाला है, ठीक है, जुलाई 22 प्लस आपके डेक 22 की बात करेंगे, दिसंबर 2022 की बात करते हैं यहाँ पे। और उसी प्रकार से अगर सब चीज़ें चली तो एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि आपका जो आ, अभी कौन सा एग्ज़ाम है, मार्च वाला, सॉरी जून में जो आपका एग्ज़ाम हुआ है 23 में, उसमें भी आपका ये सेम पैटर्न चल जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको ये बात अच्छी लगी तो, ठीक है। यहाँ पे देखिए अनरिजर्व कैटेगरी में आपके कितने हैं मार्क्स, आपके 172 फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है, यानी कि आपके नेट के मार्क्स कितने हैं यहाँ पे 172 है। उसी के बाद देखिए एक कैटेगरी विशेष की बात करें तो आपका ओबीसी कैटेगरी आता है, ठीक है, 27%।
ठीक है, यहाँ पे कितना है ओबीसी एनसीएल के लिए आपका 150 है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा कितना है यहाँ पे 150 है, यहाँ पे 172 है। तो अगर आपने पेपर वन के लिए थोड़ा बहुत सब्सट्रैक्शन सीखा होगा तो आप यहाँ पे सब्सट्रैक्ट करिए 172 माइनस 150। ठीक है, आपको जो फिगर मिलेगा उसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, जो फिगर मिला आपको उसको ध्यान रखिए क्योंकि आगे आपको वो काम आने वाला है। ठीक है, वो जो नंबर आया है उसको देखिए अभी आगे। ये बात की हमने 21 वाले ईयर की। ठीक है, जो 21 के सवाल थे आपके वो रिपीट हुए हैं आपके 22 में भी और 23 में भी। अभी जो एग्जाम हुआ उसमें भी आपके 21 के सवाल आए थे। एक जो था आपका ट्राइसोमी सिंड्रोम और वो सब जो है 21 से ही उठा के उन्होंने रिपीट किया था, बस उसका फॉर्मेट अलग था। ठीक है, ऑल राइट, तो ये बात की हमने जून 2021 के बारे में। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट जो आपका जून 2022 में हुआ था उस पेपर का कट ऑफ देखते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए अब आपका असिस्टेंट प्रोफेसर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए आपका सब्जेक्ट साइकोलॉजी जीरो फोर कितना आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आ रहा है आपका 196। ठीक है, 196 आ रहा है आपका। एंड then यहाँ पे देखिए वही कैटेगरी के लिए ओबीसी एनसीएल के लिए कितना आ गया आपका, यहाँ पे 174 आ चुका है। ठीक है, यानी कि ठीक एक साल पहले का जो पेपर हुआ था आपका जून में, ठीक है, उसमें कितना कट ऑफ था आपका 174 था। ऑलराइट, ओके, लेकिन आपको 174 पे ध्यान नहीं देना है, आपको ध्यान देना है सब्सट्रैक्शन के ऊपर। 196 माइनस 174 कितना आता है, वो जो नंबर है कि आपको लग रहा है 21 में भी यही नंबर देखा था आपने, ठीक है, तो 21 में नंबर देखा आपने, प्लस आपने 22 में नंबर देखा, ठीक है, और यही नंबर देखा आपने कहाँ पे, अभी देखते हैं। तो ये जो डिफरेंस आया है यहाँ पे देख रहे हैं आप इन दोनों के बीच में, वही देखिए अब कहाँ पे आगे फॉलो होता है। ठीक है, अब अगला देखिए यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी, और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अनरिजर्व कैटेगरी में कितना है आपका, यहाँ पे 210 है, और यहाँ पे कितना है आपका ओबीसी एनसीएल में 188 है। दैट कम्स आउट एज कितना आता है ये, ये आता है आपका 22 मार्क्स का डिफरेंस। ठीक है, मतलब हो ना हो कुछ ना कुछ चीज़ है। अगर हम पास्ट थ्री इयर्स की बात करें, हो सकता है मेयर ये कोइंसिडेंस भी हो, या हो सकता है कुछ ऐसी चीज़ जो हो रही है, ठीक है, वो है, बात कर रहे हैं यहाँ पे ऑब्जर्वेशन की। ठीक है, कुछ अलग यहाँ पे हो रहा है कि आप देख रहे हैं लगातार तीन साल से कंटिन्यूसली आपका ईडब्ल्यूएस की बात नहीं करेंगे, इस कैटेगरी की बात नहीं हो रही है, अनरिजर्व और ओबीसी एनसीएल में क्या देखने मिल रहा है आपको, आपको मैक्स टू मैक्स कितना डिफरेंस देखने मिल रहा है आपको 22 मार्क्स का आपको डिफरेंस देखने मिल रहा है। मतलब 11 ऐसे सवाल हैं जिनका आपको फ़ायदा मिल सकता है अगर आप इस कैटेगरी से हैं। ठीक है, कंसिस्टेंटली आपको फ़ायदा मिला हुआ है 22 नंबर का। ठीक है, अगर हम बात करें 21 का, 22 का और आपके 23 का, ठीक है, 21 में जो एग्जाम हुआ सिंगल शॉट वाला, 22 में जो हुआ आपका जून वाला, एंड देन 22 दिसंबर का जो आपका एग्जाम हुआ, इन तीनों में ही कितना डिफरेंस था आपका ओबीसी और अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर आपका 22 मार्क्स का डिफरेंस है कंप्लीटली। ठीक है, टोटल 22 नंबर का डिफरेंस है आपके तीन साल से, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस बार भी क्या पता, शायद देखेंगे आगे जब कट ऑफ आएगा आपको 22 मार्क्स का आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये जस्ट ऐसा नहीं है कि एकदम पत्थर पे लिखी हुई बात है, जस्ट अजम्पशन है, ठीक है। ऑल राइट, तो यहाँ पे आपको 22 नंबर का देखने मिल सकता है। तो आप समझ जाइए कि अगर इस बार की बात करें, अगर आपका मान के चलते हैं अभी के एग्जाम में आपका 200 आता है नेट के लिए, ठीक है, जेआरएफ की बात नहीं कर रहे हैं, वो तो ऊपर ही जाएगा इससे, ठीक है। अगर नेट की बात करें यहाँ पे तो आपका कितना है यहाँ पे आपका 200 मार्क्स की बात करें, आप उससे 22 माइनस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपके 178 मार्क्स आ रहे हैं और अगर आप ओबीसी एनसीएल कैटेगरी से हैं तो 178 मार्क्स के ऊपर आप समझ सकते हैं कि मे बी आप जो है आप सेफ जोन में हैं, ठीक है। डिपेंड करेगा ये कि अगर आपका 200 आता है तो की बात है, अगर और कम आएगा 198 आ जाएगा, 196 आ जाएगा, ठीक है। या फिर अगर कुछ क्वेश्चन ड्रॉप वगैरह होता है, ठीक है, तो उस केस को भी देखना पड़ेगा। अगर वहाँ पे मल्टीपल आंसर देखने मिलते हैं, कुछ ड्रॉप होता है तो वो इफेक्ट कर सकता है। लेकिन मान के चले तीन साल से हो रहा है तो हो सकता है आगे इस प्रकार की बात फिर से रिपीट हो जाए, ठीक है। यहाँ पे आपको 22 मार्क्स का आपको डिफरेंस देखने मिल सकता है जनरल के कट ऑफ से, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है आपका कट ऑफ जो है 190 तक भी आ सकता है, ठीक है, 190 तक भी आ सकता है और 200 तो है ही है, ठीक है। 210 के ऊपर जाए ये काफ़ी रेयर चांसेस हैं, काफ़ी काफ़ी रेयर चांसेस हैं इसके कि इसके अबव जाएगा, ठीक है। इसके अबव जाएगा तो फिर जो है हालत ख़राब हो जाएगी, ठीक है। इसके अबव तो नहीं जाए जाना चाहिए वैसे। आपका 190 200 ब्रैकेट ये हो सकता है, हो सकता है आपका 192 ही चला जाए जैसा लास्ट ईयर गया था जनरल के लिए, ठीक है। तो डिपेंड कर जाएंगी सारी चीज़ें आगे किस प्रकार से कितने लोगों ने फॉर्म भरा है, कितनी वहाँ पे सीट्स हैं हर कैटेगरी के लिए अलॉटेड, ठीक है, कितने लोग उनमें से भी एग्ज़ाम देने गए थे, ठीक है, कितना जो है करेक्ट क्वेश्चन मार्क किए हैं, हर कैटेगरी से अलग अलग सारी चीज़ें होती है वहाँ पे, ठीक है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे कई सारे और फैक्टर्स हैं जो प्ले करेंगे। तो आप मान के चल सकते हैं कि अगर आपका 200 के आसपास अगर आपका स्कोर आ रहा है, ठीक है, 200 अगर आपका है जनरल कैटेगरी से, तो आप अपने आप को मान सकते हैं कि आप जो है सेफ साइड में हैं आप, ठीक है। और ये जो है 198 से 196 इस प्रकार से कुछ भी ये डिविएट कर सकता है, ठीक है। एनटीए हमेशा शॉकर देता है, कुछ ना कुछ शॉक इस बार भी देगा, ठीक है। इसका आप ध्यान रखें कि आपका जो कट ऑफ है लास्ट ईयर से आपका कम जाएगा। एंड अगर नहीं जाता है लास्ट ईयर से कम तो आप समझ जाइए कि आप जो है आपकी व्हीकल कहाँ पे है, पानी में भरे हुए, ठीक है, जो रोड पे पानी भरा हुआ है दिल्ली की सड़कों पे, ठीक है। तो उतना आप ध्यान रखिए, आपको और मेहनत करनी पड़ेगी और पढ़ाई करनी पड़ेगी। और उसी के साथ साथ अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं तो आपको फोकस करना है कि आपका जो इस बार भी 22 मार्क्स का जो ब्रैकेट है उसको कंटिन्यू रखें आगे भी एनटीए वाले, ठीक है। उसी के साथ साथ हर कैटेगरी के अंदर आपको ड्रॉप देखने मिलेगा, जैसे ही जनरल में ड्रॉप होगा उसी प्रकार से हर कैटेगरी के अंदर भी आपको यहाँ पे ड्रॉप देखने मिल सकता है, ठीक है। ड्रॉप देखने मिलेगा आपको जैसे ही जनरल में ड्रॉप होगा, यहाँ की अन्य कैटेगरी के अंदर भी आपका यहाँ यहाँ पे सब जगह जो है आपका यहाँ पे ड्रॉप देखने मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देख लीजिए आपका जितना भी स्कोर आ रहा है एंड अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं और आपका कहीं स्कोर आ रहा है 160, 170 या 170 टू 175 इसके बीच में, तो आप जो है दिसंबर के लिए अच्छे से और प्रिपेयर करिए। काफ़ी हार रेयर चांसेस हैं कि आपका जो कट ऑफ है इस रेंज में आए, जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ऑल राइट। एंड अगर आप अन्य किसी कैटेगरी से है तो आप समझ जाइए 15-20 नंबर घटा के, ठीक है, 200 से 200 आप एक आइडियल मानिए कि मे बी आपका कट ऑफ 200 जा सकता है इस बार का। 198, 202 एक ही बात होगी, ठीक है, उतना थोड़ा सी लिबर्टी लेते हैं, डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है। तो ये था आप लोग के लिए एक छोटा सा cut off analysis, cut off cut off playing, ठीक है। तो इस प्रकार से आप जो है आपको मालूम पड़ गया आइडिया, आपका जो भी स्कोर आ रहा है उस हिसाब से आप ध्यान रखिए इसको। एंड आप सभी को ऑल द बेस्ट। अगर आपका स्कोर काफ़ी कम है तो आप जो है दिसंबर 2023 के लिए अच्छे से प्रिपेयर करें, क्योंकि पेपर जो है इस बार लेवल बढ़ाया है, आगे भी इस प्रकार से लेवल बढ़ता रहेगा, तो चीज़ों को सीखें आगे और पढ़ते जाएँ, ठीक है। और इसको देखिए, ये जो आपका कट ऑफ है इसको आने में वो बोल रहे थे कि RESULT जो है आपका अगस्त के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में आएगा, तो लगभग लगभग अभी पूरा एक मंथ है, तो आप एक मंथ में इसके पीछे पागल होंगे कि क्या कट ऑफ था, क्या होने वाला है और क्या नहीं होने वाला है। उसमें क्या होगा आपका, केवल आपका होगा टी डब्ल्यू यानी कि टाइम वेस्ट, ठीक है। टाइम वेस्ट ना करें, आपका स्कोर मालूम है, पढ़ाई तो करनी है आपको, आगे बढ़ते जाइए। हो गया तो अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी बात है, वेल एंड गुड। एंड आगे आपके जो है सेट एग्जाम्स भी हैं, ठीक है, अभी आपका एक आर पी एस सी का एग्ज़ाम भी है और भी काफ़ी सारे साइकोलॉजी रिलेटेड एग्जाम आपके होते रहेंगे, तो उनके लिए पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। एंड अगर इस बार नहीं होता है तो निराश मत होइए, आज अगर आपका नहीं होगा तो ही आपको कल जो है मौका मिलेगा। कई सारे लोग हैं हमारे साथ भी ऐसे ज्वाइन, जिनका लास्ट टाइम नहीं हुआ था उनका इस बार हुआ है, ठीक है, जिनका लास्ट टाइम नहीं हुआ था उनका इस बार होगा, जिनका इस बार नहीं हुआ है उनका नेक्स्ट टाइम होगा, ठीक है। So there always a next time, ठीक है, हर बार एक मौका मिलेगा आपको, लेकिन आपको क्या करना है, कंटिन्यूसली पढ़ाई करनी है। अब ये सोचेंगे आप कि अभी तो टाइम है 4 महीने, एंड देन नवंबर में आप जागेंगे कि अभी हमको पढ़ाई करनी है, तो फिर आपको जो है अगले जून का भी वेट करना होगा, ठीक है। ऐसे लोग भी हैं जो अटैम्प्ट पे अटैम्प्ट कर रहे हैं, ठीक है, उनका जो है केवल टाइम वेस्ट हो रहा है, ठीक है, तो उनको भी यहाँ ध्यान रखना चाहिए। अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो सीरियसली करिए, अदरवाइज़ जो है आप, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। एंड आपका जो लगता है कि कट ऑफ क्या जाना चाहिए, अगर आपका कुछ एनालिसिस, कुछ विश्लेषण अगर आपका है तो आप नीचे उसको कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जस्ट एक मेयर गैस है, ऐसा गारंटी नहीं है कि यही आएगा, आ गया तो अच्छी बात है, हम भी बोल देंगे देखिए हमने पहले बोला था, और नहीं आएगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। जो भी होगा अच्छे के लिए होगा, पढ़ाई करते रहिए। Thank you and have a nice day ahead.